ओम श्री हनुमते नमः। Shreehanuman Astrology प्रिय मित्रों नमस्कार। आज आपको जानकारी देंगे देवगुरु राशि परिवर्तन के बारे में। जी हाँ, बृहस्पति को देवों का गुरु कहते हैं, ब्राह्मण वर्ण है और इसको गुरु की पदवी प्राप्त है, ईशान कोण के स्वामी है। यह जो परिवर्तन होने जा रहा है, अभी तक देवगुरु बृहस्पति कुंभ राशि में संचार कर रहे थे, लेकिन अब 13 अप्रैल सायंकाल तीन बजकर अट्ठावन मिनट पर आ, मीन अपनी स्वग्रही मीन राशि में प्रवेश करेंगे और कुछ राशियों पर यह हंस नामक योग भी बनाएंगे, जो कि पंच महापुरुष योग में से एक योग होता है। बात करें गुरु की, बृहस्पति की, तो इनका सीधा संबंध आध्यात्मिक सुखों से होता है, आध्यात्मिकता से होता है। यानी शुभ स्थिति होने पर जातक को घर, मकान, भूमि, मकान, वाहन, प्रॉपर्टी, संतान सुख, घर की शांति, ये सब चीज़ें तो प्राप्त होती होती हैं, लेकिन जातक बहुत आध्यात्मिक हो जाता है। उसका आध्यात्मिकता की तरफ, स्पिरिचुअलिटी की तरफ उसका रुझान बहुत ज़्यादा होता है। और जो आपके बहुत बड़े कथावाचक, आपके उपदेशक, आपके ज्योतिषी, आपके टीचर, प्रोफेसर, यानी जिनका काम ज्ञान बांटना है, जो आपको ज्ञान देते हैं, उसका सीधा संबंध देवगुरु बृहस्पति से है। शुभ स्थिति होने पर जातक इन सभी क्षेत्रों में बहुत तरक्की उन्नति करता है, अशुभ स्थिति होने पर कहीं ना कहीं कुछ कमी रह जाती है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे मेष राशि और वृषभ राशि वाले जातकों के लिए देवगुरु बृहस्पति राशि परिवर्तन का क्या शुभाशुभ प्रभाव घटित होगा, इसकी आपको जानकारी देंगे। और देखिए, बृहस्पति जहाँ बैठते हैं वहाँ से पांचवें भाव को, सातवें भाव को, नौवें भाव को संपूर्ण दृष्टि से देखते हैं। और दो राशियों के ये मालिक हैं, यानी दो राशियां इनकी स्वग्रही हैं, धनु राशि, मीन राशि। धनु धनु राशि इनकी मूल त्रिकोण राशि भी बनती है और कर्क राशि उच्च की राशि है। तो पहले बात कर लेते हैं मेष राशि वाले जातकों के ऊपर। और मित्रों, यह फलादेश चंद्र राशि पर आधारित है। अगर आपको चंद्र राशि नहीं मालूम है तो अपने प्रचलित नाम से देख लीजिए। और चैनल पर नए हैं तो आपसे विनती तो विनती है इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन दबाएं, वीडियो अच्छी लगे कमेंट बॉक्स में जाएं, लिखें जय श्री राम, जय श्री हनुमान। पहले बात करते हैं मेष राशि वाले जातकों के लिए। यहाँ पर जो राशि परिवर्तन हुआ है आपके ट्वेल्थ हाउस में हुआ है। हालांकि ट्वेल्थ हाउस में किसी भी ग्रह की स्थिति को शुभ नहीं माना जाता, लेकिन स्वग्रही है, इसलिए ये आपको नुकसान की बजाय लाभ देंगे। समय समय पर थोड़ा सा वेस्ट एक्सपेंडिचर वेस्ट एक्सपेंडिचर पैसे का नुकसान या आप विदेशों की कोई ट्रैवलिंग करते हैं वहाँ से थोड़ा धन का नुकसान, ये सब चीज़ें तो क्रिएट हो सकती हैं, लेकिन फिर भी आपको अच्छे शुभ फल देंगे। थोड़ा भाग्य में थोड़ी सी रुकावट, थोड़े संघर्ष की स्थिति थोड़ी बन सकती है, पिता की हेल्थ डिस्टर्ब हो सकती है, कोई मतभेद तो डिफरेंसेस, विदेशों की यात्राओं से कोई नुकसान, लंबी दूरी की यात्राओं से नुकसान, कोई आध्यात्मिक या कोई आप धार्मिक स्थान की, की कोई यात्राएं करना चाहते हैं तो वहाँ में थोड़े व्यवधान, थोड़ी प्रॉब्लम देखने को मिल, मिल सकती है। लेकिन थोड़ा प्रयत्न, संघर्ष, थोड़ी मेहनत आपको थोड़े अधिक करने पड़ेंगे। उसके बाद यह तो होगा आपके भाग्य स्थान के लॉर्ड। उसके बाद ये लॉर्ड अपने ट्वेल्थ हाउस के हो गए, स्वगृह ही बैठ गए तो, लेकिन जो जातक विदेशों में उनको तरक्की उन्नति के अवसर मिलेंगे। आप तो स्पेशली विदेशों की अगर आप ट्रैवलिंग करते हैं, आपके एक्सपोर्ट इंपोर्ट का कोई कार्य है, कोई संबंध है, तो नए संबंध है, कॉन्ट्रैक्ट्स बनेंगे, रुका हुआ धन वापस आएगा और यहाँ पर आपको तरक्की उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। इनकी दृष्टि की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर इनकी जो पांचवी दृष्टि, जो सबसे पहले पांचवी दृष्टि जहाँ पड़ती है वह इनकी कर्क राशि उच्च राशि पर पड़ रही है और यह एक बहुत शुभ स्थिति है। और आपकी जो कर्क राशि है वह आपके चौथा घर यानी भूमि मकान वाहन प्रॉपर्टी का हाउस है। इट मीन्स इसका मतलब क्या हुआ कि भूमि मकान वाहन प्रॉपर्टी को लेकर यहाँ पर मेष राशि वाले जातक जबरदस्त लाभ गेन करेंगे, यानी प्रॉपर्टी से संबंधित, वाहन से संबंधित उनको लाभ प्राप्त होगा, लाभ गेन करेंगे। घर में सुख संसाधनों में वृद्धि होगी, आपकी माता जी का भरपूर आशीर्वाद सहयोग आपको मिलेगा और यहाँ पर तो आपकी लग्जरी लाइफ तो आप पूरी व्यतीत करेंगे और भूमि मकान वाहन प्रॉपर्टी से किसी संपत्ति से संबंधित आपको लाभ यहाँ पर जरूर मिलेगा। उसके बाद इनकी सातवीं दृष्टि सिक्स्थ हाउस पर पड़ रही है, नई नौकरी लगने के अवसर प्राप्त होंगे, तरक्की उन्नति तो आप करेंगे, शत्रुओं से छुटकारा मिलेगा, कोई कर्जे की और बीमारी की स्थिति से आप जूझ रहे हैं तो वहां से भी आपको राहत मिलेगी, आपको रिलैक्स मिलेगा। लेकिन यह आपके पंचम स्थान से अष्टम है। पहले इनकी नौवीं दृष्टि की बात कर लेते हैं, वह आपके एट्थ हाउस पर पड़ रही है। कहीं से कोई ब्लैक मनी, अंडर टेबल कहीं से पैसा आना या कोई आपको जुआ सट्टा, कोई इस टाइप का कोई काम करते हैं तो वहाँ से आपको, आपको सफलता मिलेगी, आपको धन की प्राप्ति होगी। और लेकिन ये आपके फिफ्थ हाउस से अष्टम है। जब देवगुरु बृहस्पति अष्टम सिक्स्थ हाउस या बारहवें घर में जाते हैं थोड़ी प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, यानी संतान को लेकर सेटिस्फेक्शन में कमी, थोड़े मतभेद डिफरेंसेस, थोड़े कंफ्यूजन की स्थिति, संतान के विवाह शादी में कोई अड़चन आना, उनकी एजुकेशन विद्या में या नौकरी में या कार्य व्यवसाय बिजनेस में कोई प्रॉब्लम क्रिएट होना और संतान से थोड़ा असहयोग, अशांति यानी सेटिस्फेक्शन में थोड़ी कमी यहाँ पर हो सकती है, चूँकि फिफ्थ हाउस से अष्टम है। उसके बाद दाम्पत्य जीवन में भी थोड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, वहाँ से सिक्स्थ हाउस में है, पति पत्नी में मतभेद डिफरेंसेस या एक दूसरे की हेल्थ डिस्टर्ब, नए विवाह शादी के संबंध बनने जा रहे हैं उसमें कोई व्यवधान, तो कोई परेशानी देखने को मिल सकती है।
और प्रेम तो जो प्रेम संबंध बनने जा रहे हैं वह विच्छेद हो सकते हैं। पहले से प्रेम संबंध चल रहे हैं उसमें मतभेद डिफरेंसेस तो क्रिएट हो सकते हैं। बिजनेसमैन है, व्यवसायी है, पार्टनरशिप में कोई कार्य करना चाहते हैं तो उसमें थोड़ी कठिनाइयाँ, परेशानियों का या या पार्टनरशिप में धोखा, चीटिंग यहाँ पर आपके साथ हो सकती है। कोई बहुत बड़ा बदलाव मत करें, जो जैसा है उसको यथावत वैसे ही चलने दें, उसी में पुरुषार्थ, उसी में अपनी मेहनत करें। ऑल ओवर सब तरह से ठीक रहेगा, कैरियर की दृष्टि से ठीक रहेगा, भूमि मकान वाहन से ठीक रहेगा, फैमिली फाइनेंस की दृष्टि से ठीक रहेगा। ऑल ओवर सब जगह ठीक है, थोड़ी चीज़ें आपको प्रिकॉशन यहाँ पर लेनी है। बाकी देखिए मित्रों, यह फलादेश चंद्र राशि पर आधारित है, इसकी अपनी इंपॉर्टेंस, अपनी अहमियत होती है, लेकिन लगन कुंडली का विशेष महत्व होता है, सर्वाधिक महत्व होता है। अगर आपकी लगन कुंडली जन्म कुंडली के अंदर मेष राशि वाले जातकों की जन्म कुंडली के अंदर किसी ग्रह की दशा अंतर्दशा आपके अनुकूल, आपके पक्ष में चल रही है, तो निश्चित मानिए यहाँ पर आपको तरक्की उन्नति के अवसर मिलेंगे, आप लाभ गेन करेंगे। समय समय पर थोड़ी सी प्रॉब्लम, थोड़ी थोड़ी तो प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ सकती है। और अगर आपकी जन्म कुंडली के अंदर भी किसी ग्रह की दशा अंतर्दशा आपके अशुभ चल रही है, आपके पक्ष में नहीं है, तो फिर संभवतः आपको कठिनाइयाँ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो देवगुरु बृहस्पति के उपाय जरूर करें। गुरुवार के दिन पीपल ट्री पर, पीपल के वृक्ष पर हल्दी, कच्चा दूध, पानी मिलाकर चढ़ाएं। पीली चने की दाल का तो आप तो, तो पीली चने की दाल आप भिगाकर एक दिन पहले भिगा दें, न गाय को खिलाएं और पक्षियों को पीले चावल, पीली चने की दाल उबालकर प्रतिदिन खिलाएं, तो निश्चित रूप से थोड़े बहुत दुष्प्रभाव उनसे बचेंगे और आपको यहाँ तरक्की उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। लेकिन अपनी कुंडली का विश्लेषण भी जरूर कराएं, दोनों चीज़ें टैली होती हैं तो शत प्रतिशत परिणाम देखने को मिलता है। आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं वृषभ राशि वाले जातकों के लिए। यहाँ पर जो ट्रांजिट हुआ है वह सोर्स ऑफ इनकम के घर में हुआ है, अच्छी स्थिति है। सोर्स ऑफ इनकम आपका बढ़ेगा, लाभ गेन करेंगे, रुका हुआ धन वापस आएगा, बीच बीच में बड़े धन की प्राप्ति होगी। और अगर अब तक कोई व्यवधान आपकी सोर्स ऑफ इनकम है, यानी जहाँ से आपका धन आता है, आपका पैसा आता है, तो आपके पैसे की सोर्स है, उसमें कोई व्यवधान, कोई दिक्कतें आपको आ रही थी या वह बंद हो गया तो आप सुचारू रूप से स्टार्ट हो जाएगा। बीच बीच में बड़े धन की प्राप्ति, आपके बड़े भाई बहन, आपके मित्र वर्ग, खासतौर से जो एज में उम्र में आपसे बड़े हैं या जिनसे आपके प्रेम संबंध है, वहाँ से लाभ फाइनेंस आपको मिलने की पूरी संभावना रहेंगी। अच्छी स्थिति है, शुभ स्थिति है। उसके बाद ये एट्थ हाउस के लॉर्ड है, यहाँ पर थोड़ी सी रुकावट, बनते कामों में अड़चने, रुकावट थोड़ी सी क्रिएट हो सकती है, थोड़ी प्रॉब्लम यहाँ पर आपको आ सकती है। और थोड़ा सा कोई चोट फेट, एक्सीडेंट या हॉस्पिटलाइज होना, ये थोड़ी चीज़ें और कोई गुप्त रोग वगैरह ये आपको थोड़े यहाँ पर सता सकते हैं। उसके बाद ये जो आपके लॉर्ड हैं, यह अपनी राशि में ये सोर्स ऑफ इनकम जैसे हमने बताया आपका अच्छा रहेगा। उसके बाद दृष्टि की बात कर लेते हैं। थर्ड हाउस पर पांचवी दृष्टि पड़ रही है। सेल्फ कॉन्फिडेंस, आत्मविश्वास आपके अंदर बहुत बढ़ जाएगा, आपका पराक्रम बढ़ेगा, आपकी इंपॉर्टेंस बढ़ेगी, नए कम्युनिकेशन, नए संबंध बनेंगे, आपके पड़ोसी मित्र वर्ग, आपके वेल विशर, प्रिय बंधु, मिलने जुलने वाले लोग, उनसे लाभ सहयोग मिलेगा। आपके नीचे जो कर्मचारी, सहकर सहकर्मी जो कार्यरत हैं, उनसे लाभ सहयोग मिलेगा, उनके बीच में इंपॉर्टेंस बढ़ेगी, छोटे भाई बहनों का लाभ मिलेगा।
और छोटी मोटी यात्राएं ट्रैवलिंग करते हैं, वहाँ से भी आप लाभ गेन करेंगे, अच्छे अवसर यहाँ पर प्राप्त होंगे और आप अपने आत्मविश्वास के बल पर निर्णय लेकर जो कार्य करेंगे उसमें निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं फिफ्थ हाउस की। तो यहाँ पर फिफ्थ हाउस पर संतान का सुख मिलेगा, उनका विवाह शादी के संबंध बन सकते हैं। अचानक से कोई खुशखबरी, गुड न्यूज़ संतान की तरफ से मिलेगी, आपको सेटिस्फेक्शन मिलेगा और उनका विवाह शादी का कोई संबंध बन सकता है। कार्य व्यवसाय बिजनेस में कोई तरक्की उन्नति और पढ़ाई में तरक्की उन्नति, तो यह सब तो यहाँ हो सकती है और संतान का आपको लाभ मिलेगा। विद्यार्थी वर्ग के लिए अच्छी स्थिति रहेगी, एकाग्र होकर पढ़ाई कर पाएंगे, आगामी उसके शुभ फलों की शुभ परिणाम की प्राप्ति आपको होगी। कोई कोर्स करना है, डिग्री मास्टर डिग्री करनी है, तो अब तक तो जो कन्फ्यूज़न वगैरह थे तो वो दूर हो जाएंगे। अब आप प्रयास कीजिए, निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी। उसके बाद इनकी बात कर लेते हैं हम नवीं दृष्टि की। तो यहाँ पर जो दृष्टि पड़ रही है वह आपके दाम्पत्य जीवन पर पड़ रही है, मित्र भाव पर पड़ रही है। तो यहाँ पर पति पत्नी एक दूसरे का लाभ मिलेगा। इससे पहले कोई मतभेद डिफरेंसेस से दूर होंगे, एक दूसरे का लाभ सहयोग प्राप्त होगा, संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी, मजबूती आएगी और साथ में नए विवाह शादी के संबंध आपके बन सकते हैं, नए प्रेम संबंध स्थापित हो सकते हैं, पहले से प्रेम संबंध चल रहे हैं विवाह शादी में बदल सकते हैं, एक दूसरे का लाभ सहयोग मिलेगा। बिजनेसमैन है, व्यवसायी है, पार्टनरशिप में कोई कार्य करना चाहते हैं, कीजिए, सफलता मिलेगी, उसमें आप सक्सेस गेन करेंगे। लेकिन चौथे भाव से अष्टम है, चौथा भाव होता है भूमि मकान वाहन प्रॉपर्टी का। तो यहाँ पर थोड़ा समय समय पर घर में अशांति का माहौल रहेगा, माताजी की हेल्थ डिस्टर्ब हो सकती है, उनसे कोई मतभेद डिफरेंसेस क्रिएट हो सकते हैं, लेकिन ऐसी स्थिति उत्पन्न मत होने दें। और भूमि मकान वाहन प्रॉपर्टी को लेकर थोड़ा सावधानी पूर्वक मत मतलब कोई भी निर्णय लें। जल्दबाजी में लिया गया कोई भी निर्णय आपको किसी परेशानी में, किसी वाद विवाद में आपको डाल सकता है, आपका पैसा फंस सकता है, अटक सकता है। मकान में प्रवेश करना है, मकान की डील करनी है, वाहन की डील करनी है, किसी गाड़ी की डील करनी है, संपत्ति की कोई प्रॉपर्टी की डील करनी है, तो शुभ तिथि और शुभ मुहूर्त में बहुत सोच समझ कर आप जो निर्णय लेकर आप इस कार्यों को करें, नहीं तो आपको लाभ की बजाय यहाँ पर आपको नुकसान हो सकता है। थोड़ा संघर्ष, थोड़ी मेहनत आपको अधिक करनी पड़ेगी। नई नौकरी लगने में परेशानी आ सकती है, नौकरी पहले से कर रहे हैं तो तरक्की उन्नति में बाधा आ सकती है, कोई शत्रु वर्ग परेशान कर सकता है, कोई कर्जे की और बीमारी की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। यहाँ थोड़ा ध्यान देने की ज़रूरत है, थोड़ा ध्यान दीजिए। और साथ में जो जातक विदेशों में उनके लिए थोड़ी प्रॉब्लम है, आपकी विदेशों की ट्रैवलिंग आना जाना लगा रहता है, वहाँ से पैसा पैसा फंसना, अटकना, कोई नुकसान या संबंध खराब होना, कोर्ट कचहरी में मुकदमा वगैरह चल रहा है तो वहाँ से भी थोड़ी परेशानी का माहौल आपका बन सकता है। देखिए मित्रों, ऑल ओवर यह जो फलादेश है चंद्र राशि के ऊपर आधारित है, इसकी अपनी इंपॉर्टेंस है, अपनी अहमियत है। लेकिन जो लगन कुंडली होती है, जन्म कुंडली, उसका विशेष महत्व होता है, सर्वाधिक महत्व होता है। एक बार अपनी लगन कुंडली, जन्म कुंडली का विश्लेषण जरूर करें। जब दोनों चीज़ें टैली होती हैं, शत प्रतिशत परिणाम देखने को मिलते हैं। अगर आपकी जन्म कुंडली लगन कुंडली के अंदर, वृषभ राशि वाले जातकों की कुंडली के अंदर किसी ग्रह की दशा अंतर्दशा या देवगुरु बृहस्पति की दशा अंतर्दशा आपके पक्ष में, आपके अनुकूल चल रही है, तो निश्चित मानिए आपको यहाँ पर बहुत तरक्की उन्नति के अवसर मिलेंगे, बहुत लाभ गेन करेंगे।
और अगर आपकी जन्म कुंडली के अंदर देवगुरु बृहस्पति या किसी और ग्रह की दशा अंतर्दशा आपके अनुकूल नहीं चल रही, आपके पक्ष में नहीं है, तो संभवतः शुभ प्रभाव में थोड़ी कमी आया, कठिनाइयों परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो ओम गंग गणपति नमः वन नॉट एट टाइम्स, ओम ब्रंग बृहस्पति नमः वन नॉट एट टाइम्स, दो मंत्रों का जाप कीजिए। गुरुवार को पीली चीज़ों का दान कीजिए और साथ में हनुमान चालीसा का पाठ कीजिए। गुरुवार को प्योरिटी से प्योरिटी से रहें, शुद्धता से रहें, तो यहाँ पर आपको थोड़े दुष्प्रभाव से तो आपको मुक्ति मिल सकती है और आपको तरक्की उन्नति के अवसर मिलेंगे, ग्रहों से आपको सुरक्षा प्रदान होगी। सुखी रहें, स्वस्थ रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। जय श्री राम, जय श्री हनुमान।